आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं आप लोगों के साथ सम संख्या किसे कहते हैं और विषम संख्या यानी कि even number और Odd number में क्या डिफरेंस है और इसको कैसे समझा जा सकता है एकदम आसानी से भाषा से, सो हम देखेंगे। तो चलिए इसका जो डिफिनीसन होता है वो थोड़ा सा हम पहले समझ लेते हैं, उसके बाद तो दो तीन तरह से इसका डिफिनीसन समझेंगे दोनों का, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो वैसी सभी संख्याएँ जो दो से विभाजित हो सम संख्या कहलाता है, ये आप लोग जानते हैं। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं वे सभी प्राकृत संख्या, यानी कि जो भी संख्या होगा वो तो प्राकृत संख्या ही होगा। प्राकृत संख्या के अलावा कोई संख्या होता ही नहीं है, इसी जो भी आएगा सभी प्राकृत में से ही आएगा। तो वह वे सभी प्राकृत संख्या जो दो से यानी कि पूरा पूरा भाग लग जाता है उसे क्या कहेंगे, सम संख्या। जैसे में एग्जाम्पल की बात की जाए तो एग्जाम्पल में यहाँ पे हो जाएगा आप दो चार छः आठ दस, इस तरह से आप बहुत जो भी सम संख्या होगा वो दो से इसमें भाग देंगे। जैसे अब यहाँ पे वन टू सिक्स यानी कि वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स ले लिए तो दो से हम इसमें भाग देंगे, तो दो से भाग दे तो दो छक यहाँ पे दो छक बारह लग जाएगा और ये कट जाएगा। उसके बाद सिक्स है तो सिक्स बचा तो सिक्स उतर जाए तो दो तीन छः एक कट गया, तो ये क्या हो गया, सम संख्या हो गया। इसके बाद अब आता है विषम संख्या। तो विषम संख्या में बात किया जाए तो विषम संख्या को इंग्लिश में Odd number बोला जाता है। क्या बोला जाता है, Odd number. तो वैसी सभी संख्याएं जो दो से विभाजित न हो, यानी कि दो से भाग देने पर वो नहीं कटता है, यानी कि कुछ शेष बच जाता है, तो वो क्या कहलाएगा, वो विषम संख्या कहलाएगा। यानी कि ऐसी वे सभी संख्याएं, वे सभी प्राकृतिक संख्याएं जो दो से भाग देने पर पूरा पूरा न कटे उसे विषम संख्या कहते हैं। तो देखते हैं इसमें जो एग्जाम्पल हो जाएगा एक्स का, वो हो जाएगा तीन नौ तेरह ग्यारह, इस तरह से। जैसे एक सौ सत्रह ले लिए, वन हंड्रेड सेवेंटीन ले लिए, इसमें यार जब हम दो से भाग देंगे तो यहाँ पे वो लग जाएगा दो पंचे दस, तो दो पंचे दस लगा दिए। इसके बाद एक बचेगा, एक कट गया। उसके बाद सेवन, तो टू से लगाएंगे फिर तो दो अठे सोलह, यहाँ पे ए वन जो है घटाने के बाद यहाँ पे घटाने के बाद जो है वन रिमाइंडर बच जाता है, यानी कि एक शेष बच जाता है, वन जो है शेष बच जाता है। इसलिए क्या होगा, ये पूर्ण यानी कि विषम संख्याएँ हो गए, यानी कि जैसे तीन, नौ, तेरह, ग्यारह, ये सभी के सभी विषम संख्या। तो सम संख्या और विषम संख्या में आप अंतर समझ गए। और इसके इसी तरह की बहुत सारी संख्याओं का डिफरेंस पता करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को कॉलेज नोटिफिकेशन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन का ऑन करते हैं। और इससे पहले हमने प्राकृतिक संख्या, उसके बाद पूर्ण संख्या, पूर्णांक, परिमेय संख्या, भिन्न संख्या, इस सब के बारे में हम बताए हुए हैं। तो आप जो उसको देखना चाहते हैं तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ से जाकर के देख लेंगे। आप अपनी राय कमेंट जरूर करेंगे। तब तक लेता ही, जय हिंद।